चुनावों की तारीखों की घोषणा होने के बाद सभी सियासी दल अपनी पार्टी को मजबूत करने में लगे हैं। वहीं टिकट को लेकर नेता भी पार्टी का जनाधार बढ़ाने की बात कह रहे हैं। Santkabirnagar की 313 विधानसभा खलीलाबाद से BJP से टिकट की दावेदारी करने वाले BJP नेता वैभव चतुर्वेदी ने BJP के सुशासन विकास के सहारे BJP की जीत का दावा किया है। खलीलाबाद विधानसभा से BJP नेता वैभव चतुर्वेदी से खास बातचीत की हमारे सहयोगी हेमंत सिंह ने। आप भी सुनिए।
आचार संहिता लग चुकी है और चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। सभी राजनीतिक दल तोड़ फोड़ तोड़ फोड़ में लगे हैं और अपने राजनीतिक कुनबे को बढ़ाने के लिए सारी पार्टियां एड़ी का से चोटी का जोर लगा रही हैं। इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ भाजपा के Santkabirnagar के खलीलाबाद विधानसभा से किस्मत आजमा रहे हैं वैभव चतुर्वेदी जी, भाजपा नेता हैं और समाजसेवी भी हैं। उन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं कि भाजपा की इस Santkabirnagar में क्या जो तीनों सीटें हैं वो क्या बचा पाएगी भारतीय जनता पार्टी। बहुत बहुत स्वागत है News World India में वैभव जी। क्या मानते हैं कि क्या तीनों सीट BJP Santkabirnagar में बरकरार रख पाएगी?
बहुत धन्यवाद। निश्चित रूप से Santkabirnagar की तीनों विधानसभाएँ हैं सर, खलीलाबाद, सदर और मेहदावल, तीनों सीटें इससे पहले भी भाजपा 2017 में जीती थी और फिर 2022 में भी भाजपा ही जीतेगी, इसमें कहीं बट नहीं है।
जिस तरह से तो, जोड़ तोड़ की राजनीति चल रही है, सारे राजनीतिक दल जो है अपनी पार्टी को मजबूत करने में लगे हैं और आप भी जो है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जनाधार जुटाने की अथक प्रयास में कई महीनों से प्रयास कर रहे हैं, गांव-गांव दौड़ रहे हैं और लोगों को भारतीय जनता पार्टी से जोड़ने की कवायद आप गांव-गांव कर रहे हैं। कितनी सफलता दिखती है और लोगों का रुझान क्या है?
देखिए, पूरा नीचे तक जो जनाधार है वो भारतीय जनता पार्टी के साथ है लोगों का। हर गांव में, हर चौराहे पर, जहां भी हम लोग जनसंपर्क में जा रहे हैं, जहां भी हम लोग लोग जा रहे हैं, हर जगह की रिपोर्ट यही है कि जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है। जनता फिर से 2017 से पहले का आतंक फिर से स्वीकार करने के मूड में नहीं है। जिस तरह की स्थिति 2017 से पहले uttar pradesh में रही है वह फिर से जनता देखने के एकदम मूड में नहीं है। जनता राम राज्य चाहती है और वह राम राज्य भारतीय जनता पार्टी की सरकार से ही आएगा, परम पूज्य महाराज जी की ही अगुवाई में आएगा। तो इसलिए जनता फिर से इस 2022 में पुनः प्रचंड बहुमत की सरकार भारतीय जनता पार्टी की बनाएगी।
क्या मानते हैं कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के मंत्री और नेता विधायक जो है बड़ी संख्या में भारतीय जनता पार्टी छोड़ रहे हैं, उसी क्रम में खलीलाबाद सदर सीट पर भी भारतीय जनता पार्टी के विधायक ने भी साइकिल की सवारी करना मुनासिब समझा और भारतीय जनता पार्टी को छोड़ के चले गए, तो क्या मानते हैं इसका कितना इम्पैक्ट देखने को मिलेगा चुनाव में?
देखिए, कोई बड़ी संख्या में कोई भारतीय जनता पार्टी को छोड़ के नहीं जा रहा है। वही लोग जिन लोगों ने क्षेत्र में काम नहीं किया है, जिन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी के लहर में जो लोग जीते और क्षेत्र में जरा सा भी काम नहीं किए, खाली गुंडई, बदमाशी, लोगों को मारना पीटना, ज़मीन कब्जा करना, इधर उधर तीन पाँच के काम करना, लोगों को लड़ाना भिड़ाना, इनके खिलाफ मुकदमे कराना, उनके खिलाफ मुकदमे कराना, क्षेत्र में जनता का कुछ नहीं सुनना, जनता को प्रताड़ित करना, जनता के बीच कभी नहीं रहना, ऐसे लोग ही जिनको पता है कि भारतीय जनता पार्टी स्वीकार नहीं करेगी, शीर्ष नेतृत्व इन लोगों को स्वीकार नहीं करेगा, जनता इनको स्वीकार नहीं करेगी, ऐसे लोग ही जा कर के दूसरी पार्टी का दामन थाम रहे हैं। और ऐसे लोग ऐसी पार्टी का दामन थाम रहे हैं जो उसी विचारधारा के हैं। गुंडई करना, मारपीट करना, लोगों को बुला बुला के मारना पीटना, इस तरह की दबंगई करना, ऐसे लोग जो सरकार के दम पे सब करते थे, ऐसे लोग ही जाकर के दूसरी पार्टी का दामन थाम रहे हैं। जनता इनको स्वीकार नहीं करेगी।
तो क्या ऐसे विधायक जो इस तरह की गुंडई करते थे, मारते थे, लोगों को पीटते थे, एक ठेकेदारी का जो तरफ जिनका रुझान रहा, ऐसे लोग ही पार्टी को अगर बर्बाद कर रहे थे, पार्टी की साख जो है फिजा खराब कर रहे थे, तो पार्टी ने इससे पहले उनके ऊपर एक्शन क्यों नहीं लिया? बड़ा सवाल उठता है।
इसमें एक्शन भी लिया गया है, इसमें एक्शन भी लिया गया था और ये बातें जग जाहिर हैं कि एक्शन लिया गया था, पर चुनाव को दृष्टिकोण देखते हुए यह लोग टिकट काटा जाता है इन लोगों का, पर यह लोग पहले ही भाग खड़े हुए, तो अच्छी चीज़ है, भाग खड़े हुए ठीक हुए। जनता अब मैदान में आएंगे तो जनता बताएगी, हम लोग बताएंगे, मैदान में आने दीजिए समय पर।
खलीलाबाद विधानसभा सीट जो है अमूमन देखा जाए तो वर्षों से BJP के पास ही कब्जे में रही है और BJP की सीट मानी जाती है खलीलाबाद विधानसभा। तो यहाँ समीकरण जो विपक्ष मान रहा है, समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी जो है एम वाई का समीकरण लेके चल रही है, तो क्या कितना इम्पैक्ट जातिवादी जो है इम्पैक्ट जो है इस विधानसभा में देखने को मिलेगा?
देखिए, जो लोग जातवाद से तोड़ना चाहते हैं, हम लोग राष्ट्रवाद से उनको जोड़ रहे हैं और जनता इस सब जातिवादों से ऊपर उठ करके वोट करती है। अब ये जनता ये सब चीज़ों को समझ चुकी है। आपने देखा है कि 2019 के लोकसभा चुनाव में ये जातिगत समीकरण बहुत चरम पर था और अपने जितने चरम पर हो सकता था उतने चरम पर इन इन क्षेत्रीय पार्टियों ने, इन राज्य स्तरीय पार्टियों ने किया। जो आप एम वाई का समीकरण आप जिसकी चर्चा कर रहे हैं, समाजवादी पार्टी ने, बहुजन समाजवादी पार्टी ने दो, दोनों ने गठबंधन करके हर सीटों पर चुनाव लड़े थे। इससे बड़ा जातिगत फैक्टर क्या हो सकता था uttar pradesh के लिए? पर जनता ने 2019 के चुनाव में, लोकसभा चुनाव में दिखा दिया कि जात पात से ऊपर उठ करके वोट होता है और अब फिर से वही होगा। ये जातिगत समीकरण कहीं काम नहीं आने वाले हैं, जनता उससे ऊपर उठ करके वोट वोटिंग करेगी। दोनों जातियों का, दोनों पार्टियों के जो कैडर के वोट थे वो जोड़ लिए गए, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के वोट्स आप देख लीजिए, आपको लोकसभा चुनाव के रिजल्ट्स में दिख जाएंगे। तो ये फिर से uttar pradesh के इस चुनाव में, 2022 के चुनाव में आपको फिर से दिखेगा कि जातिगत फैक्टर जरा सा भी काम नहीं करेंगे। लोगों को सुशासन पसंद है, लोगों को राम राज्य चाहिए, लोगों को विकास चाहिए, लोगों को चाहिए कि अच्छी सड़कें हों, मेडिकल कॉलेज हो, स्कूल हो, बिजली मिले, किसानों को जो है सम्मान मिले, राशन मिले, ये सब चीज़ें भारतीय जनता पार्टी की सरकार दे रही है। परम पूज्य महाराज जी दे रहे हैं। गुंडे खत्म हो जाएं, माफिया खत्म हो जाएं, माफियाओं को जरा सा भी तवज्जो न मिले, वो जेल के अंदर रहें, ये सब चीज़ें भारतीय जनता पार्टी करके दे रही है। समाजवादी पार्टी के बस की बात नहीं है ये सब करके दे पाना। उनके लोग ही इस तरह से हैं तो वो लोग क्या करेंगे।
एक सवाल उठ रहा है, विपक्ष उठा रहा है कि उन लोगों के ऊपर कार्रवाई हो रही है जो कुछ जातिगत लोग इस तरह से हैं, कुछ जातियों को देख के जो है योगी जी का बुलडोजर चल रहा है, ये विपक्ष का आरोप है।
जैसे आप बताइए कौन सी जात की विशेष कर महाराज जी ने बुलडोजर चलवाया है? महाराज जी ने बुलडोजर चलवाया, महाराज जी ने जेसीबी चलाई, महाराज जी ने जेल में भेजा, तो ऐसे लोगों को भेजा जिनका क्षेत्र में एक माफिया के तौर पर इमेज था, जो लोग गुंडई करते थे, ज़मीन कब्जा करते थे, दबंगई करते थे, ऐसे माफियाओं, ऐसे गुंडों को महाराज जी ने बुलडोजर चलाया, जेसीबी चलाया। इसमें जात पात देख करके नहीं किया गया। और ऐसे लोग किसी जाति और किसी धर्म के हितैषी नहीं होते हैं, ऐसे लोगों को सिर्फ अपनी महत्वाकांक्षाएं दिखती हैं।
महंगाई का मुद्दा एक आ रहा है कि, कि महंगाई से जनता त्रस्त है, उसका भी इम्पैक्ट विपक्ष लेके बुनाने की कोशिश कर रहा है।
नहीं, मैं इस चीज़ से सहमत नहीं हूँ। मैं भी क्षेत्र में जा रहा हूँ। महंगाई के मुद्दे पर जनता बहुत सहमत है और इसमें कहीं वो नहीं है। महंगाई का फैक्टर ये विपक्ष के द्वारा एक बनाया गया गया एक माहौल है, पर महंगाई का फैक्टर को कहीं ठीक है, जो चीज़ें थोड़ी बहुत महंगी हैं, इन्फ्लेशंस होते हैं, मार्केट की चीज़ें अप डाउन करती हैं, इन्फ्लेट करती हैं, पर इसके जनता का इसका, क्योंकि उसका विकल्प भी सरकार उनको देती है। जो बहुत गरीब तबके के लोग हैं उनको मुफ्त के राशन मिल रहे हैं। बाकी चीज़ें जिस जिस हिसाब से लोगों की पॉकेट साइज़ बढ़ रही है उस हिसाब से मार्केट का इन्फ्लेशन बढ़ता घटता रहता है। तो इस पर बहुत आ, मुझे नहीं लगता कि इसका असर रहता है।
BJP आप लोग के सामने मुख्य विपक्षी दल कौन उभर के आ रहा है और आप भी BJP जो है खलीलाबाद विधानसभा में किससे लड़ाई मान रही है?
भारतीय जनता पार्टी खलीलाबाद में, चाहे मेहदावल में, चाहे हैंसर में, एक तरफा चुनाव जीतेगी। आप देख लीजिएगा। आप आज हम लोग यहाँ पर इंटरव्यू दे रहे हैं, दस तारीख के बाद भी मैं आपको इसी कार्यालय पर इंटरव्यू दूंगा। आप एक तरफा लड़ाई होगी, एक तरफा लोग जीतेंगे, जनता एक तरफा वोट करेगी, जनता राम मंदिर के लिए वोट करेगी, जनता काशी कॉरिडोर के लिए वोट करेगी, जनता हर जनपद में एक मेडिकल कॉलेज के नाते वोट करेगी, जनता मुफ्त राशन के नाते वोट करेगी, जनता चौबीस घंटे बिजली के नाते वोट करेगी, जनता अच्छी सड़कों के नाते वोट करेगी, जनता हर जगह जो uttar pradesh में पाँच छः इंटरनेशनल एयरपोर्ट खुले हैं, एयरपोर्ट खुले हैं, डोमेस्टिक एयरपोर्ट खुले हैं, उसके नाते वोट करेगी। जनता इन सब चीज़ों के लिए वोट करेगी, जनता दीपोत्सव के नाते वोट करेगी। एक तरफा हम जीतेंगे, इसमें कहीं if but नहीं है। जो लोग जिस विचारधारा के थे, जो लोग गुंडा प्रवृत्ति के थे, जो लोग माफिया प्रवृत्ति के थे, जो लोग गुंडई करना चाहते थे, नेतागिरी का मतलब लोग गुंडई समझते थे, उन लोगों की गुंडई जिस पार्टी से उनकी विचारधारा मिलती थी उस पार्टी में वो लोग गए हैं और जनता उनकी गुंडई भुलवा देगी इसी चुनाव के अंदर। आप देखिएगा, इस चीज़ को नोट कर लीजिए।
ये हमारे साथ थे वैभव चतुर्वेदी जी, भाजपा के नेता हैं और उनका साफ तौर पर मानना है कि इस बार जो है खलीलाबाद विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर परचम लहराएगी और जो योगी जी के कार्यकाल में बीते पाँच सालों में जो विकास के काम हुए हैं और जो सुशासन का राज रहा है उसको देखते हुए जनता जो है भारतीय जनता पार्टी को वोट एक बार करेगी और योगी जी की सरकार फिर एक बार जनता बनाएगी। कैमरा पर्सन मोहम्मद हुसैन के साथ Hemant Singh, news world India, Santkabirnagar.